So hello everyone, कैसे हैं आप लोग? मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ इलेवन से एक और इम्पॉर्टेंट chapter जिसका नाम है the ailing planet the green movement's role. And इस chapter के जो राइटर है उनका नाम है नानी पालकीवाला। सो, ये जो chapter है ये एक आर्टिकल है जिसे लिखा था नानी पालकीवाला ने एंड इसे पब्लिश किया गया था the Indian express में on twenty four November nineteen ninety four. तो ये जो chapter है इसमें हमें बताया गया है कि दिन प्रतिदिन हमारे अर्थ का जो हेल्थ है वो किन फैक्टर्स की वजह से ख़राब होता जा रहा है। तो चलिए अब बिना किसी देर के इस chapter को शुरू करते हैं। Without any further delay let's get started. तो ये जो chapter है the ailing planet the green movement's role, ये एक आर्टिकल था जिसे पब्लिश किया गया था the Indian express नाम के न्यूज़पेपर में on twenty four November nineteen ninety four, जिसे लिखा था नानी पालकीवाला ने। तो उन्होंने उस आर्टिकल में अर्थ का जो दिन प्रतिदिन हेल्थ खराब होता जा रहा है एंड किन फैक्टर्स की वजह से खराब होता जा रहा है उन सभी चीज़ों के बारे में लिखा था। तो ये जो ग्रीन मूवमेंट है इसे नाइनटीन नाइंटी फोर से पच्चीस इयर्स एगो पहले स्टार्ट कर दिया गया था एंड ये वर्ल्ड हिस्ट्री में सबसे फास्ट स्प्रेड होने वाला मूवमेंट बन गया। तो वर्ल्ड का सबसे पहला nation wide green party New Zealand में फाउंड हुआ था नाइनटीन सेवेंटी टू में, याद रखना। एंड तब से इस मूवमेंट ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा एंड ये आज भी लोगों को एडुकेट करता है कि हमें अपने अर्थ को, अपने एनवायरनमेंट को कंजर्व करने की ज़रूरत है, उसे प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत है। तो कुछ टाइम से अर्थ और उसके रिसोर्सेज को लेकर हमारे जो व्यूज़ है वो कम्प्लीटली चेंज हो गए हैं। अब हम समझते हैं कि हमें हमारे रिसोर्सेज को कंजर्व करने की ज़रूरत है फ्यूचर जनरेशन्स के लिए। तो सिक्सटीन्थ सेंचुरी में कॉपरनिकस ने मैनकाइंड को बताया था, उसे सिखाया था कि कैसे अर्थ और दूसरे प्लैनेट्स सन के अराउंड रिवॉल्व करते हैं एंड तब मैनकाइंड के परसेप्शन में एक कंप्लीट चेंज आया था, ह्यूमन के परसेप्शन में एक कंप्लीट चेंज आया था। ठीक वैसे ही अर्थ को लेकर जो ह्यूमन का परसेप्शन है उसमें कंप्लीट चेंज आया है इस मूवमेंट की वजह से। और फर्स्ट टाइम ह्यूमन हिस्ट्री में जो लोग हैं उन्होंने अर्थ को एज अ लिविंग ऑर्गेनिज्म देखना सीखा एंड वो मानते हैं कि अर्थ जो है वो खुद एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है एंड हम उसके एक इंटीग्रल पार्ट है। अर्थ के खुद के मेटाबॉलिक नीड्स होते हैं एंड वाइटल प्रोसेस होते हैं जिन्हें हम ह्यूमंस को रिस्पेक्ट और प्रिजर्व करने की ज़रूरत है। अर्थ अब एक पेशेंट की तरह है जिसका हेल्थ दिन प्रतिदिन खराब होता जा रहा है और एज अ ह्यूमन बींग्स अब हम लोगों ने रियलाइज़ किया है कि ये हमारी ड्यूटी है कि हम अपने प्लैनेट को अच्छे से मैनेज करें और एक रिस्पॉन्सिबल ट्रस्टी बन पाए और अपने एनवायरनमेंट को कंजर्व करें ताकि हम एक अच्छा एनवायरनमेंट अपने फ्यूचर जनरेशन को पास कर पाए।
तो नाइनटीन एटी सेवन में सस्टेनेबल डेवलपमेंट नाम का एक कंसेप्ट पॉपुलराइज्ड हुआ था, फेमस हुआ था, जिसे World Commission on Environment and Development ने निकाला था। तो इस रिपोर्ट में सस्टेनेबल डेवलपमेंट के कंसेप्ट को डिफाइन किया गया है कि आखिर सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट यानी एक ऐसा डेवलपमेंट जो कि प्रेजेंट जनरेशन के नीड्स को फुलफिल करे विदाउट वेस्टिंग और कॉम्प्रोमाइजिंग विथ नेचुरल रिसोर्सेज, यानी नेचुरल रिसोर्सेज को बिना वेस्ट किए या नेचुरल रिसोर्सेज से बिना कॉम्प्रोमाइज़ किए, ताकि जो फ्यूचर जनरेशन्स है वो अपने नीड्स को भी फुलफिल कर पाएँ। तो लुसाका जो कि जाम्बिया में है, वहाँ पर एक ज़ू है और ज़ू में एक केज है जहाँ पर एक नोटिस लगा हुआ है और उस पर लिखा हुआ है the world's most dangerous animal. And उस केज के अंदर जब आप जाओगे तो आप देखोगे कि वहाँ पर कोई भी एनिमल नहीं है, बल्कि एक मिरर है जिसमें आप खुद को ही देखोगे। तो वर्ल्ड के जो न्यू एजेंसीज हैं उनके एफर्ट की वजह से अब हमें पता चल गया है कि जो ह्यूमंस है वही मोस्ट डेंजरस एनिमल है। तो अब जो ह्यूमंस है उनको रियलाइज़ हो गया है कि उन्हें अब डोमिनेशन के कॉन्सेप्ट पर काम नहीं करना है, बल्कि उन्हें एक नया सिस्टम फॉर्म करना है जो कि पार्टनरशिप पर बेस्ड हो। According to the classification of scientist, humans जो है वो अर्थ को one point four million living species के साथ शेयर करते हैं। बायोलॉजिस्ट ने कैलकुलेट किया है कि still millions of other species है जिन्हें हमने इस क्लासिफिकेशन में नहीं डाला है, क्योंकि या तो वो वीक है या फिर हमारी इतनी नॉलेज नहीं है कि हम उनके बारे में जान पाए। तो एक पुरानी इंटरनेशनल कमीशन जिसका नाम था ब्रांडेड कमीशन, जो कि इकोलॉजी और इन्वायरमेंट के क्वेश्चंस को डील करती थी, उसके एक कमीशन मेंबर थे जिनका नाम था मिस्टर एल के झा, जो कि एक इंडियन सिटीजन थे। तो इस कमीशन ने पहली बार अपने एक रिपोर्ट में इस क्वेश्चन को उठाया था कि क्या हम अपने फ्यूचर जनरेशन के लिए एक जला हुआ प्लेनेट छोड़ेंगे जिसमें सिर्फ डेजर्ट ही हो, पुअर लैंडस्केप होगा और पुअर एनवायरनमेंट होगा। मिस्टर लेस्टर आर ब्राउन ने the global economic prospect नाम के अपने बुक में बताया है कि अर्थ के चार बायोलॉजिकल सिस्टम होते हैं, जो कि है फिशरीज, फॉरेस्ट, ग्रासलैंड्स और क्रॉपलैंड्स। और ये जो चारों सिस्टम है ये ग्लोबल इकोनॉमिक सिस्टम के फाउंडेशन को बनाते हैं, उसकी नींव को बनाते हैं। तो ये ना सिर्फ हमें फूड प्रोवाइड करते हैं बल्कि बहुत सारे इंडस्ट्रीज को रॉ मटेरियल भी प्रोवाइड करते हैं, except minerals and petroleum derived synthetics. यानी मिनरल्स और पेट्रोलियम डिराइव्ड सिंथेटिक्स इंडस्ट्रीज को छोड़कर ये सभी इंडस्ट्रीज को रॉ मटेरियल्स प्रोवाइड करते हैं। तो वर्ल्ड के बहुत सारे एरियाज में ह्यूमंस ने खुद ही क्लेम किया है कि ये जो सिस्टम है ये अनसस्टेनेबल लेवल पर पहुंच रहा है, यानी एक ऐसे पॉइंट पर जहां पर इसकी प्रोडक्टिविटी जो है वो एकदम ख़राब हो जाएगी। और जब ऐसा हो जाएगा तो फिशरीज जो है वो कोलैप्स हो जाएंगे, फॉरेस्ट जो है वो डिसअपियर हो जाएंगे, grass lands barren waste land में कन्वर्ट हो जाएंगे और जो क्रॉप लैंड्स है वो एकदम वोर्स हो जाएंगे, डिटोरिएट हो जाएंगे। तो प्रोटीन हंग्री वर्ल्ड में, यानी एक ऐसे वर्ल्ड में जहाँ पर सब लोग प्रोटीन को लेकर कॉन्शियस हो गए हैं, यहाँ पर ओवरफिशिंग तो आजकल कॉमन बात हो गई है। पुअर कंट्रीज में लोकल फॉरेस्ट की अंधाधुंध कटाई की जाती है ताकि वहाँ से फायरवुड निकाला जा सके कुकिंग के लिए, यानी बहुत ही ज़्यादा मात्रा में फॉरेस्ट की कटाई की जाती है ताकि वहाँ से फायरवुड निकाला जा सके कुकिंग के लिए। और कुछ प्लेसेस में फायरवुड तो इतना महंगा है, इतना एक्सपेंसिव है कि पॉट में जो खाना बनाया जाता है, पकाया जाता है, उससे ज़्यादा महंगा तो उसको पकाने में जो लकड़ी का इस्तेमाल होता है वो होता है। यानी कि कुछ प्लेसेस में फायरवुड जो है वो फूड से ज़्यादा कॉस्टली है। डॉक्टर मायर्स कहते हैं कि क्योंकि ट्रॉपिकल फॉरेस्ट जो है वो पावर हाउस है एवोल्यूशन का, एंड इसकी वजह से फायरवुड के लिए फॉरेस्ट की कटाई की जाती है एंड फॉरेस्ट के डिस्ट्रक्शन की वजह से बहुत सारे स्पीसीज को एक्सटिंक्शन फेस करना पड़ता है, यानी बहुत सारे स्पीसीज जो है वो एक्सटिंक्ट होते जा रहे हैं। तो फॉरेस्ट और डेजर्ट्स जो है वो पहले ऑर्डर पर आते हैं इन कंपैरिजन टू ह्यूमंस, यानी कि नेचर का जो ऑर्डर है उसमें फॉरेस्ट और डेजर्ट्स पहले ऑर्डर पर आते हैं एंड उसके बाद ह्यूमंस आते हैं। तो जो एंशिएंट ट्रॉपिकल फॉरेस्ट है जिसे हमने इनहेरिट किया था वो इरोड होता जा रहा है forty to fifty million acres per year के रेट से। और यहाँ तक कि हम जो डंग का इस्तेमाल करते हैं जलाने के लिए, उसकी वजह से जो सॉइल है वो अपना खुद का नेचुरल फर्टिलिटी गेन नहीं कर पाता है। तो वर्ल्ड बैंक ने एस्टिमेट किया था कि दो हज़ार ईयर जो है उसकी डिमांड को, उसके फ्यूल वुड के डिमांड को फुलफिल करने के लिए हमें फॉरेस्ट की प्लांटिंग फाइव फोल्ड रेट से करनी होगी। फाइव फोल्ड यानी कि फाइव टाइम्स से भी ज़्यादा हमें फॉरेस्ट की प्लांटिंग करनी होगी, तब जाके जो फ्यूल वुड का डिमांड है वो in the year two thousand का वो फुलफिल हो पाएगा। तो जेम्स स्पेथ जो कि प्रेसिडेंट है वर्ल्ड रिसोर्सेज इंस्टीट्यूट के, वो कहते हैं कि हम लोग तो कह रहे थे कि हम लोग हर एक सेकंड में वन एकड़ फॉरेस्ट को खो रहे हैं, बट ऐसा नहीं है, बल्कि हम लोग तो एकड़ एंड हाफ हर एक सेकंड में फॉरेस्ट को खो रहे हैं। According to article forty eight A of the constitution of India, जो स्टेट है उन्हें अपने एनवायरनमेंट को इम्प्रूव करना चाहिए, उसे प्रोटेक्ट करना चाहिए और यहाँ तक कि जो फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ है उनका भी ख्याल रखना चाहिए, उन्हें भी प्रोटेक्ट करना चाहिए। बट इंडिया का जो पेनफुल फैक्ट है कि यहाँ पर लॉज की रिस्पेक्ट नहीं होती, उन्हें ना ही इन्फोर्स किया जाता है, यानी कि उन्हें फोर्सफुली फॉलो भी नहीं करवाया जाता। फॉर एग्जाम्पल आपके बुक में दे रखा है कि जो कास्टिज्म है, बॉन्डेड लेबर है, अनटचेबिलिटी है, इसे इंडिया से कब का एबॉलिश कर दिया गया था, लेकिन यह शर्म की बात है कि आज चौवालीस इयर्स बीत जाने के बाद भी आज भी इन्हें कुछ जगहों पर फॉलो किया जाता है। तो according to the reports of Parliament's Estimates Committee, India जो है वो लास्ट फोर डिकेड से three point seven million acres per year के हार्मफुल रेट से अपने फॉरेस्ट को लूज कर रहा है। तो ये सभी जो डेटास है ये तब के है जब इस आर्टिकल को लिखा गया था। तो इंडिया का लार्ज एरिया जो है वो फॉरेस्ट लैंड है जो कि ट्री लेस है और इसका एक्चुअल लॉस एस्टिमेट किया जा रहा है कि ये एट टाइम्स है, यानी जो हमें रिपोर्ट में बताया गया है उसके एट टाइम्स है। तो यूनाइटेड नेशंस ने जो तीन साल की स्टडी करी थी, यानी थ्री इयर्स की स्टडी करी थी using satellites and aerial photography, उसके अकॉर्डिंग हमारा जो इन्वायरमेंट है वो इतना ख़राब हो गया है कि अट्ठासी कंट्रीज़ में ये क्रिटिकल स्टेज पर पहुंच गया है। एंड इसमें कोई डाउट नहीं है कि ये सब कुछ वर्ल्ड के फास्ट रेट से बढ़ते हुए पॉपुलेशन की वजह से हुआ है। जहां ह्यूमंस की पॉपुलेशन को मिलियंस ऑफ ईयर्स लग गए थे अपने फर्स्ट बिलियन पॉपुलेशन तक पहुंचने में, यानी कि वर्ल्ड का जो पॉपुलेशन है उसने अपना first billion in the year eighteen hundred में कंप्लीट किया था and by the year nineteen hundred two billion हो गया था एंड ट्वेंटीथ सेंचुरी में तो ये बढ़कर थ्री पॉइंट सेवन बिलियन हो गया। और प्रेजेंटली एस्टिमेट किया जा रहा है कि जो वर्ल्ड का पॉपुलेशन है वो फाइव पॉइंट सेवन बिलियन है और ये डेटा जो है ये तब के है जब इस आर्टिकल को पब्लिश किया गया था। तो हर चार दिन में जो वर्ल्ड का पॉपुलेशन है वो वन मिलियन से इंक्रीज हो रहा है। तो ओवर पॉपुलेशन का सबसे अच्छा सोल्यूशन है डेवलपमेंट, एंड डेवलपमेंट जो है वो फर्टिलिटी को कम करने में हेल्प कर सकता है एंड डेवलपमेंट की वजह से इनकम में राइज आएगा, यानी लोगों की इनकम बढ़ेगी जिसकी वजह से लोग जो है वो ज़्यादा एडुकेटेड होंगे और उनका हेल्थ भी इम्प्रूव होगा। तो अगर इसी तरह से पॉपुलेशन इंक्रीज होता रहा तो ये डेवलपमेंट कभी नहीं हो पाएगा। जो रिच लोग हैं वो और भी ज़्यादा रिच होते जा रहे हैं और जो पुअर बच्चे हैं वो ना चाहते हुए भी और भी ज़्यादा पुअर होते जा रहे हैं। अब ज़्यादा पॉपुलेशन का मतलब ये नहीं है कि हमारे पास ज़्यादा वर्कर्स हैं, बल्कि इसका मतलब ये है कि हमारे पास वर्क नहीं है उनको देने के लिए, यानी अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो ओवर पॉपुलेशन की वजह से और भी ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। अब ये नहीं सजेस्ट किया जा रहा कि ह्यूमन बींग्स को कैटल्स की तरह ट्रीट किया जाए और उन्हें स्टरलाइज कर दिया जाए, बट पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए लोगों को फोर्स करना ही होगा कि वो लोग अपनी ठीक तरह से फैमिली प्लानिंग करें। अब ये हम ह्यूमंस के ऊपर है कि हम पॉपुलेशन को कंट्रोल करना चाहते हैं या फिर पॉवर्टी के साथ ही जीना चाहते हैं। अब इंडिया की पॉपुलेशन नौ सौ बीस मिलियन है और अफ्रीका और साउथ अमेरिका दोनों की पॉपुलेशन अगर हम मिला दें तो उससे भी ज़्यादा है।
अगर पॉपुलेशन को कंट्रोल नहीं किया जाएगा तो बहुत सारे जो लोग हैं वो झोपड़ियों में ही जस्ट एक होप के साथ ही भूखे मर जाएंगे। बट टाइम के साथ जो लोग हैं वो ज़्यादा कंसर्न हो रहे हैं अपने सर्वाइवल के साथ साथ प्लैनेट के सर्वाइवल को भी लेकर। अब हम लोग अपने एग्जिस्टेंस को एक अलग तरह से देखने लग गए हैं, एक अलग कॉम्प्रिहेंसिव व्यू के साथ देखने लग गए हैं। तो एनवायरनमेंट के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना एक पासपोर्ट की तरह है फ्यूचर जनरेशन्स के लिए, फ्यूचर के लिए, एंड इसे हमें अपने डेथ के रिमार्क के साथ नहीं देखना चाहिए। हमें वर्ल्ड को एज अ होल देखना चाहिए, ना कि डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में। यानी पूरी की पूरी दुनिया हमारी ही है, हमें ऐसे देखना चाहिए, ना कि एक पर्टिकुलर जगह को लेकर कहना चाहिए कि ये पर्टिकुलर जगह या कंट्री ही सिर्फ मेरा है। तो इस एरा ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी में टुवर्ड्स एनवायरनमेंट इंडस्ट्रीज जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। तो chairman of DuPont mister Woodard ने पाँच साल पहले अपने आप को अपने कंपनी का चीफ इन्वायरमेंटल ऑफिसर डिक्लेयर कर दिया था और उनका कहना था कि हम लोग आज तक एक लीडिंग मैन्युफैक्चरर के रूप में एग्जिस्ट कर रहे हैं एंड इसका सबसे बड़ा रीज़न है कि हम लोगों ने इन्वायरमेंटल परफॉर्मेंस में एक्सेल कर लिया है। तो उनका अगर ये पॉइंट ऑफ व्यू हर एक बिजनेसमैन अपनाता है तो हमारे ट्रांसफॉर्मेशन में ये सबसे बड़ा इफेक्ट डालेगा। तो जब मार्गरेट थैचर प्राइम मिनिस्टर बनी थी तब उनका एक स्टेटमेंट जिसे इस बुक में लिखा गया है और उन्होंने कहा था कि कोई भी ह्यूमन बीइंग जो है वो इस अर्थ पर परमानेंट नहीं है। हम लोग एक पर्टिकुलर लाइफ पीरियड के लिए एक पर्टिकुलर लैंड को होल्ड करके रखते हैं बस। अब according to mister Lester R Brown, हमने इस अर्थ को अपने फोर फादर से, अपने पूर्वजों से इनहेरिट नहीं किया है, बल्कि हमने उसको अपने चिल्ड्रन के लिए, अपने बच्चों के लिए बोरो किया है।
That's it, ये था हमारा chapter. I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो जाते जाते वीडियो को एक लाइक और चैनल को Subscribe करके ही जाना, क्योंकि ये तो आपके लिए फ्री है, लेकिन इससे मुझे बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए और भी ज़्यादा वीडियोस बनाने के लिए। तो प्लीज़ मेरी मेहनत के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को Subscribe करके बेल नोटिफिकेशन ऑन करना मत भूलना, ताकि आपको सारे updates टाइम टू टाइम मिलते रहें। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और नए chapter के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, जय Bharat। Keep learning, keep growing.